let's do question number 5 of exercise 1a that is number system question number 5 is find the difference between the place value of the two nines in 79520986 इस value में 2 9 की place value का difference निकालना है तो देखिए 1 9 यह है और 1 9 यह है तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं नमबर लिख लेते हैं 7952 79520986 यह हमारा कोशन नमबर 5 यह है इसकी प्लेस वाल्यू लिख लेते हैं पहले की प्लेस वाल्यू और नेक्स्ट की प्लेस वाल्यू यह है हमारा first और इसको माना हमने second 9 राइट तो प्लेस वाल्यू और first 9 is कितनी है प्लेस वाल्यू उसकी कौन सी प्लेस पे है प्लेस वाल्यू वा मतलब होता है यह कौन सी प्लेस पे है अगर आप देखिए हमने once 10s 100 100 प्लेस पे है तो that means 900 होगा इसकी प्लेस वाल्यू अब इसी तरीके से तो हमने लिखा 9 के आगे 6 zeros 10 लाग बन गया अब इसका डिफ्रेंस निकाल नहीं तो डिफ्रेंस किया होगा हम बड़ी वाल्यू में से चोटी वाल्यू माइनस करतेंगे तो 9 के आगे 6 zeros आ गई उसमें से हमने 900 माइनस कर दिया तो यह कितना गया दो 0 as it is यहां करके दिखा रही हूं माइनस 9 के आगे 6 zeros में से 900 माइनस हो गया राइट तो कैसे आया देखे 2 zeros as it is कैरी लिया तो यह 8 यह 9 यह 9 यह 9 यह 9 और यह 10 तो 10 में से 9 गया 1 9 9 9 9 और 8 as it is तो यह कितना गया है 8 9 9 9 1 और आगे 2 0 is the answer let's do question number 6 question number 6 में क्या कह रहा है question number 6 में कह रहा है find the difference between the place value and the face value of 7 in this number right तो number लिख लेते हैं 27650 now place value और face value को difference निकालना है तो place value क्या हो इसकी place value of 7 is 7 कौनसी place पर देखिए once tens hundred thousand ten thousand तो हमने लिख दिया 7 lakhs, 7 के आगे उतनी ही zeros लगा दी जित्ती प्लेस पे है, right, अब face value क्या होती है, face value, कोई से भी number की, जो इसकी number की face value पूची गई है, वही number उसका face value होता है, कि वो क्या number लिखावा है उस place, जिसकी face value, like 7 पूचा है, face value of 7, तो face value 7 की, 7 ही होगी, अगर वो पूच रहा है face value of 9, 9 की face value 9 ही होगी, अगर वो पूच रहा है 3 की face value क्या है, तो 3 की face value 3 ही होगी, right, face value जो number जिसकी पूच रहा है, वही number उसका face value होता है, तो इहां पे 7 ही होगी इसकी face value, अब हमें क्या निकालना था, देखिए, question में कह रहा ह हमें difference निकालना है तो हम minus difference का मतलब हमेशा होता है minus तो हम minus कर देंगे place value में से उसकी face value तो कितनी आ जाएगी देखिए यह 6 हो गया carry लेने पर यह 9 हो गया 9 हो गया यह भी 9 हो गया यह 9 हो गया और यह 9 हो गया और यह 10 हो गया क्योंकि हम 0 में से 7 को minus नहीं कर सकते थे तो इसलिए हमने carry लिया 10 में से 7 गया 3 और 9 कितनी बार आएंगे 5 टाइमस देखिए कैसे 1 2 3 4 5 टाइमस 1 2 3 4 5 इसको please calculate करके लिखे वरना digits इधर उधर हो जाएंगे अगर एक भी 9 मेंस हो गया तो आपका answer wrong हो जाएगा तो इसको ध्यान से लिखिए this is the answer